जब गाजीपुर में आए थे महादेव और माँ पार्वती। औड़िहार के समीप स्थित वराह धाम कहे जाने वाले भूभाग पर ही कभी श्रृंगी ऋषि का आश्रम था। श्रृंगी ऋषि ने ही अयोध्या में महाराज दशरथ के यहाँ पुत्र्येष्टि यज्ञ संपन्न कराया था। इसके परिणाम स्वरूप भगवान नारायण ने श्रीराम के रूप में अवतार लिया। अयोध्या में प्रभु श्रीराम के अवतार के बाद तो ऋषि श्रृंगी और उनके आश्रम का महात्म्य काफी बढ़ चुका था। औड़िहार स्थित उनके आश्रम में तो अन्य महान विभूतियों, ऋषियों के अलावा देवी देवता भी स्वर्ग से सीधे आगमन करने लगे थे। शांत और बड़े ही मनोहर दृश्यों से भरा रहता था ऋषि का आश्रम। उधर ऋषि कश्यप के पुत्र हिरण्याक्ष का दक्षिण भारत पर राज था। ब्रह्मा जी से अजरता और अमरता का वरदान पाने के बाद उसने धरती को ही अपना निशाना बनाया। पृथ्वी को लेकर वह रसातल में घुस गए। तब सामान्य जनजीवन के अलावा ऋषि, मुनि और देवी देवता भी जीवन से निराश हो गए। तब करूणजनों की क्रंदन पुकार सुनकर करुणा के सागर श्रीहरि ने वराह का रूप धारण किया। प्रभु ने हिरण्याक्ष का वध करके पृथ्वी का उद्धार किया। संसार का उद्धार करने के बाद श्रीहरि का मन अपने इष्ट देवाधिदेव महादेव से मिलने को व्याकुल हो उठा। कहते हैं कि तब श्रीहरि ने महादेव से मिलने के लिए जो स्थान तय किया वह ऋषि श्रृंगी का औड़िहार स्थित आश्रम ही था। फिर तो ऋषि श्रृंगी के पावन आश्रम में श्रीहरि के स्मरण करने के बाद महादेव ने उन्हें वहां अकेले नहीं बल्कि सती माता के साथ दिव्य दर्शन दिए। भगवान शिव और माता सती दोनों ही भगवान श्रीहरि को दर्शन देने के बाद दो शिवलिंगों के रूप में वहां पहले से स्थापित एक अर्घे में विराजमान हो गए।